President, myself Yogendra sir from Gyan Jyoti Public School. Today, test of divisibility by 5, यानी हमको चेक करना है कि कोई संख्या पाँच से विभाजित होगी कि होगी या नहीं। तो उसके रूल्स हैं, the last digit of the number is either zero और फाइव। यानी कह रहा है कि कोई भी संख्या विभाजित तब होगा जब उसके इकाई अंक यानी लास्ट डिजिट जो है जीरो हो या फाइव हो। जैसे एग्जाम्पल है यहाँ, यहाँ लिया है fifteen, twenty five, one hundred five, one hundred thirty five या फिर वन हंड्रेड थर्टी, कोई भी हो इसमें से ये सभी फाइव से डिवाइड हो जाएंगे। इन सब के लास्ट में फाइव है, इसके लास्ट में जीरो है, तो ये क्या हो जाएगा, फाइव से डिवाइड हो जाएगा। नेक्स्ट है test of divisibility by six, यानी कि कोई संख्या छः से विभाजित होगा कि नहीं। इसके लिए नियम है करे the number is divisible by two and three both, अर्थात कोई संख्या छः से विभाजित तब होगा जब वह संख्या दो से और तीन से विभाजित हो जाएगा। एग्जाम्पल के लिए यहाँ लिया है two thousand four hundred eighty four, इसको डिवाइड किया गया है फर्स्ट टू के रूल से, तो लास्ट डिजिट इसका फोर है तो ये टू से डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है थ्री से डिवाइड करने का rule, sum of digit of twenty eighty four, इस सबको ऐड करेंगे डिजिट को तो two plus four plus eight plus four is equal to eighteen, और एटीन जो होता है क्या होता है कि थ्री से डिवाइड हो जाता है। जैसे eighteen is divisible by three, three से डिवाइड हो जाएगा यह सिक्स टाइम में। तो अब यहाँ लिखा गया है hence two thousand four hundred eighty four is divisible by six, यानी कि ये नंबर जो दिया गया था यह टू से भी डिवाइड है और थ्री से भी डिविजिबल है, तो यह दोनों नंबर से डिविजिबल हो गया है तो उस, ए, वह संख्या सिक्स से भी डिवाइड हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है test of divisibility by eight. अब हमको चेक करना है कि कोई संख्या आठ से डिवाइड होगा कि नहीं। इसके बारे में the number formed by last three digit of the given number is divisible by eight, यानी वह संख्या का यहाँ लिखा गया है the number format, यानी उस नंबर से फॉर्मेट होगा कितने डिजिट से, थ्री यहाँ लिखा गया है, लास्ट थ्री डिजिट, यहाँ थ्री डिजिट दिया गया है। गिवन नंबर यानी उसी संख्या के जो दिया गया संख्या है उसके अंतिम तीन डिजिट लेना है और उस डिजिट से जो संख्या बनेगा उसको एट से डिवाइड करेंगे। इसे यहाँ लिखा गया है एग्जाम्पल twenty thousand one hundred fifty, यानी twenty twenty nine thousand, sorry, twenty nine thousand one hundred fifty two, इसको डिवाइड करेंगे एट से। तो इसका रूल है कि लास्ट थ्री डिजिट, यहाँ का थ्री डिजिट लेते हैं तो ये बन रहा है वन हंड्रेड फिफ्टी टू। देखिए the number formed by last three digit of twenty nine thousand one hundred fifty two is one hundred fifty two, यानी इस नंबर का थ्री डिजिट लेने पर बन रहा है एक सौ बावन। इस एक सौ बावन को आठ से डिवाइड करेंगे, अगर यह आठ से डिवाइड हो जाएगा तो दिया गया था जो नंबर वो अभी डिवाइड हो जाएगा। तो देखिए यहाँ लिखा है so one hundred fifty two is divisible by eight, यानी वन हंड्रेड फिफ्टी टू को एट से डिवाइड करेंगे और देखेंगे हो तो रहा है कि नहीं। तो देखिए एट से डिवाइड करने पर यह नाइनटीन बार में डिवाइड हो जा रहा है, यानी वन हंड्रेड फिफ्टी टू को एट से डिवाइड करेंगे तो उन्नीस बार में यह पूर्ण रूप से कट जा रहा है। तो जब यह संख्या कट गया इतना जो फॉर्मेट हुआ था, तो इसका अर्थ यह है कि जो दिया गया नंबर था वह भी डिवाइड हो जाएगा। तो Hence 29,152 is divisible by 8। यानी यह लिखा गया है कि जो फॉर्मेट हुआ था नंबर वह 8 से डिवाइड हो गया था और होने के बाद पता यह चला कि यह 19 बार में हो गया, तो समझ लेना है कि यह नंबर जो दिया गया था वह भी 8 से डिवाइड हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट अब आ रहा है करे test of divisibility by 10, यानी हमको चेक करना है कि कोई संख्या 10 से विभाजित होगा या नहीं। तो करें the last, the last digit of the number, जो दिया गया है नंबर is 0, उसके सभी अंतिम जो नंबर होता है डिजिट वह क्या होगा, 0। जैसे एग्जाम्पल है 10, 50, 100, 120, 2000, 230। इसी प्रकार और भी नंबर रहेंगे जिसके लास्ट में सभी में 0 0 है। देखिए यहाँ 0 है, यहाँ 0, सभी में 0 है, तो यह सभी 10 से विभाजित हो जाएगा। समझ में आया? इसी प्रकार हम चेक करके और आसानी से पता कर सकते हैं कि यह संख्या कौन किस नंबर से डिवाइड होगा या नहीं। दिया रहेगा, जैसे मान लीजिए कोई संख्या दे दिया, यही अब बोल दिया कि 6 से डिवाइड कीजिए, तो ये संख्या 6 से डिवाइड होगा कि नहीं, इसका रूल क्या है, उस रूल के अनुसार करेंगे। फर्स्ट इसको करेंगे क्या कि लास्ट डिजिट देखेंगे कि क्या है, तो इसका लास्ट डिजिट 2 है, तो यह 2 से तो हो जाएगा। अब 3 का बात रहा तो 3 से करने के लिए सबको डिजिट्स को जोड़ेंगे। अब देखेंगे जो रिजल्ट आएगा वह 3 से हो रहा है कि नहीं। अगर वह 3 से हो जाएगा तो यह समझ लीजिए कि 6 से डिवाइड हो जाएगा। इसी प्रकार सभी रूल है, देख लीजिए। Okay, thanks.